मिघालिया जिसको बादलोग का घर भी कहा जाता है पूरे भारत वर्ष से परियतक मिघालिया घुमने आते हैं ताकि यहां की खूपसूरती का मजा ले सके मिघालिया में सबसे अच्छी घुमने की जगाएं हैं यहां के पहाड, यहां के waterfalls, यहां की trekking, यहां के bridges और यहां की camping वैसे तो मेगाले में आपको बहुत सारी जगा घुमने को मिल जाएंगी लेकिन बहुत कम लोग हैं जो मेगाले के छुपेवे रहस्यों के बारे में जानते हैं नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर अनुज बंसल और वेलकम टो अनुज बकेट और आज अस वीडियो में हम आपको बताएंगे मेगाले की कुछ ऐसी सीक्रेट जगाएं और उनकी स्टोरी जो की बहुत जादा लोगों को नहीं पता होती इस वीडियो में आपको कुछ सैड, कुछ शौकिंग, कुछ सीकरड बाते बताएंगे जो की मेगाले आने वाले हर टूरिस्ट को पता होनी चाहिए तो हमारी ये वीडियो अंत तक देखना और यदि आप नहीं है तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें बस दबाएंगे लाल बटन और उसी के साथ दबाएंगे घंटे का निशान मेगालिया का एक मात्र 51 शक्ती पीटों में एक मंदर जिसका नाम है जैनती माता मंदर और जो की नर्तियांग माता मंदर के नाम से भी मशूर है वह मेगालिया के जयंतिया हिल्स में पड़ता है एक क्यावन शक्तिपीट का मतलब ये है कि जब शिफ जी जब माता सती का अमरत शरीर लेके चल रहे थे तब विश्णु जी ने अपने चक्र से सती माता की शरीर के एक क्यावन हिस्से कर दिये जो की धर्ती पे अलग-अलग जगा आकर गिरे उन में से एक हिस्सा मेगालिया के शरी नर्तियंग दुरगा टेंपल में आके गिरा था तबी से यहाँ पे बन गया जयंति शक्तिपीट शरी नर्तियंग दुरगा टेंपल और आज के समय में उस ब्लड लाइन की तीसवी पीडी इस मंदर का रख रखाव करती है वैसे 600 साल से ज़्यादा भी हो सकता है यह ज़्यादा है और यहाँ पर भीड सबसे ज़्यादा कब होती है दुर्गा पुजा, दो नवरात्रों में नमबर दो, लिविंग रूट ब्रिज हम सब जानते हैं कि मेघालया में बहुत बारिश होती है और इसी बारिश के चलते, पुराने समय में यहाँ के लोग यहाँ पे बनियान ट्री लगाते थे और जब यह पेड बड़े हो जाते थे, तो इनसे निकलने वाली जड़े और लटाए बहुत लंबी-लंबी हो जाती थी और इनी बेलों के सहारे उस समय के लोग यहाँ पे रूट ब्रिज का निर्मान करते थे इस ब्रिज में बनियान ट्री की जड़ों को बैंबू के खोल और सुपारी के तनों के खोल में डाल कर ब्रिज की शेप दे दी जाती है और इस पे चलने के लिए पत्थरों और मिट्टी का इस्तवाल किया जाता है इस तरह से ब्रिज को बनने में तकरीबन 10-15 साल लगते हैं लेकिन इस तरीके के ब्रिज 500 साल तक टिके रहते हैं मिघालया में ऐसे लिविंग रूट ब्रिज का सबसे बड़ा एक्जामपल है डबल डेकर लिविंग रूट ब्रिज नमबर 3 फीपी फॉल्स फीपी फॉल्स में घालया की एक हिडन जेम्स में से एक है जो की 2019 में ही डिसकवर हुई है जी हाँ 2019 से पहले यह जगा किसी ने देखी तक नहीं थी यह जगा लोकीटिड है वेस्ट जैनतिया हिल्स में और इस फॉल्स तक पहुचने के लिए आपको तकरीवन एक किलोमीटर का सफर पैदल तै करना पड़ेगा फिपी फॉल्स तक जाने के लिए आपको कोई man-made amenities नहीं मिलेंगी आपको actually natural जंगलों और पत्थरों से होकर गुजरना पड़ेगा तब जाकर आप फिपी फॉल्स पहुच सकते हैं फिपी फॉल्स नैचुरली एक बहुत ही बड़ा फॉल्स है जो कि तीन स्टेप में बटा हुआ है और आज के समय में बिखाले आने वाला हर तुरिस्ट फिपी फॉल्स जरूर रिकमेंड करता है नमबर चार ट्रिशी फॉल्स ट्रिशी फॉल्स में घालया के बहुत सारे वाटर फॉल्स में से एक छोटा सा लिटल ट्रेजर है जो कि आपके सफर को बहुत ही बड़िया बना देगा ट्रिशी फॉल्स पढ़ता है जो वाई शिलॉंग रोड के पास और यहां पहुशने के लिए भी आपको एक बहुत ही प्यारी ग्रीन फिल्ड से गुजरना पड़ेगा इसके पहुशने तक के रास्ते के एंड में आपको एक बहुत लंबा ब्रिज मिलेगा जो कि ट्रिशी फॉल्स सक जाता है ट्रिशी फॉल्स सक जाना और वहां के फॉल्स को experience करना आपके पूरे सफर को एक बहुत ही जबरदस सफर में convert कर देगा नमबर पाँच इयालंग पार्क मिघाले में एक ऐसा पार्क है जो की हमेशा बहुत ही साफ सुतरा रहता है इयालंग पार्क को यहां की सरकार ही नहीं बलकि यहां के लोग भी पूरी कोशिश करते हैं साफ रखने के इस पार्क की खासियती यह है कि यह मिघाले के सबसे cleanest पार्क में से एक है इयालंग पार्क पड़ता है जोवाई से 8 किलोमेटर की दूरी पे और इस पार्क में बच्चों के लिए बहुत किसम के जूले भी है यहां के लोग इस पार्क को बिलकुल भी गंदा नहीं होने देते और हमेशा इस बात का ध्यान रखते हैं कि जो भी यहां पे टूरिस्ट घूमने आए वो भी जाने और अंजाने में इस पार्क को गंदा ना करें ताकि यहाँ पे आने वाला हर टुरिस्ट और आप भी यहाँ की खूबसूरती और नेचर के मज़े पूरी तरह ले पाएं मिघाले में आपने बहुत से फॉल्स देखी होंगे और बहुत सी टुरिस्टिक जगाएं भी देखी होंगी लेकिन क्या आपने मिघाले में ऐसा गाउं देखा है जहां लोगों की पहचान उनके नाम से नहीं बलकि उनकी सीटी की आवाद से होती है जी हाँ मिघाले में एक विलेज है जिसका नाम है कॉंगो थॉंग विलेज और जो की विसलिंग विलेज के नाम से भी मशूर है इस गाओं में लोग एक दूसरे को नाम ले के नहीं बलकि सीटी मार के बुलाते हैं यहाँ पे तक्रीबन 600 से 700 लोग रहते हैं और सबकी सीटी की धुन अलग-अलग है और यही बात इस गाओं को बाकी गाओं से अलग बनाती है नंबर साथ, मौरिंग खांग मेखालय का सबसे खतरनाक और सीक्रेट ट्रैक है मौरिंग खांग ट्रैक और यह खतरनाक ट्रैक पड़ता है East Khasi Hills में मौरिंग खांग वे ट्रैकिंग करने का एक्सपिरेंस बहुत ही जबरदस होता है और यहाँ जाने से पहले आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जिल लोगों को हाइट सेडर लगता है उन्हें शायद इस ट्रैक पे ट्रैकिंग नहीं करनी चाहिए मॉरिंखांग ट्रैक पे ट्रैक करने के बाद जहां आप पहुचेंगे वहाँ पर आपको मेघालिया के सबसे जबरदस व्यूपोइंट देखने को मिलेंगे नमबर आठ नो कालिकाई फॉल्स हम सब जानते हैं कि नो कालिकाई फॉल्स चेरा पुंजी में घालिया का एक बहुत ही जबरदस ट्यूरिस्टिक स्पॉर्ट है लेकिन हम में से बहुत कम लोग ये जानते हैं कि नो कालिकाई फॉल्स का नाम नो कालिकाई फॉल्स क्यों बढ़ा नो कालिकाई फॉल्स के साथ एक बहुत ही महत्वपूर कहानी भी जुड़ी है कि लिकाई नाम की एक प्रोटाइगोनिस्ट थी जिनके बारे में ये माना जाता है कि उन्होंने अपना खुद का बच्चा मार के पका के खा लिया था और इसी मैडनेस और रेज में लिकाई ने अपने घर के सबसे पास वाले वाटरफॉल से जम्प लगा ली थी और वो ही वाटरफॉल था नो का लिकाई वाटरफॉल और नो का लिकाई का पूरा मतलब यही है कि जहां से लिकाई ने जम्प लगाई थी नमबर नौ नौंग बारे विलेज नौंग बारे गाउं मिघालया का सबसे अस्चरेजनक गाओं है जैसे अगर आप यहां गुमने आएंगे तो यहां पे आपको 10 गुफाओं का एक जाल बिकरा हुआ दिखेगा और यहां की सबसे अमेजिंग गुफा है यहां की आमथेरी गुफा और इस गुफा में आप यहां का क्रिस्टल क्लियर वाटर और उस पानी में तैरती भी मचलिया भी देख सकते हैं नौंग बारे गाओं में आपको यहां का एंशियंट लिविंग रूट ब्रिज भी दिखेगा अगर आप इतिहास के शौकीन हैं और सस्पेंस के लिए तरस रहे हैं तो सिंडाई केवस आपके लिए एक परफेक्ट जगा है ग्यारा गुफाओं को मिलकर बनता है सिंडाई केवस और यहां पर आपको जैंतियाई समराज्य के युद्ध के बाद के काफी अफशेश देखने को मिलेंगे यहां पर रूपासोर घाट नाम की एक जगा है और यहां पर आपको एक रॉयल हिल रिजॉर्ड भी मिलेगा रूपासोर घाट के पास प्राचीन मूर्तियां आज भी अपने मूह लाकार में यहां रखी हुई है ऐसा माना जाता है कि युद के दोरान रॉयल फैंबलीज छिपने के लिए इस इंडियाई केव्स का इस्तिमाल करती थी तो यह थी मेगालिया के 10 वो सीक्रिट जो आपको जरूर पता होने चाहिए यदि आपको यह वीडियो पसंद आई है तो लाइक का बटन जरूर दबाएं और यदि आप नहीं है तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें बस दबाएं लाल बटन और उसी के साथ दबाएं गहंटे का निशान और हमारे चैनल की सारी ट्रिप्स के behind the scenes आपको मिलेंगे हमारे इंस्टाग्राम चैनल पे तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ हमारे इंस्टाग्राम हैंडल को भी फॉलो करें contest it was very nice to be with you again be well namaste